Hi guys, welcome to my channel. आज हम कंटिन्यू करेंगे Chapter 4 Energy के पार्ट थर्ड से। और अगर आपने पार्ट फर्स्ट और सेकंड नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर देख लीजिए। So let's start. Wedge. A wedge is another application of an inclined plane that moves. It is a V-shaped machine. An axe, knife and a chisel are example of wedges. ये एग्जाम्पल है वेज के और हम इसको चीज़ों को कट करने में यूज़ करते हैं। इसमें टू इंक्लाइंड प्लेन्स होते हैं। Wheel and axle. The wheel is often used much like a roller as means to reduce the friction. हम व्हील को रोलर की तरह यूज़ करते हैं और रिड्यूस करते हैं फ्रिक्शन को। When a wheel is used with an axle, it is considered to be a simple machine. इसको सिंपल मशीन की तरह यूज़ करते हैं अगर हम व्हील को यूज़ करें एक्सल के साथ। An axle itself is form a wheel. ये जो एक्सल होता है वो खुद भी एक व्हील के फॉर्म का होता है। Therefore a wheel and axle consist of a big cylinder join to small cylinder. The big cylinder is called the wheel and the small cylinder is called the axle. The wheel turns the axle. बच्चों, इस एग्जाम्पल में हमें समझ आ रहा है कि ये जो है ये लॉन्ग सिलेंडर है, ये क्या है, व्हील, और ये जो स्मॉल सिलेंडर है ये क्या है, एक्सल। व्हील जो होता है वो एक्सल को टर्न करता है। In the figure given below ropes are bound around the wheel and the axle but in the opposite direction. The rope round the axle is ties to the load while the one of the round of wheel is for the effort. बच्चों, इसमें व्हील और एक्सल दोनों एक ही साथ वर्क कर रहे हैं, बट जो एक्सल है वो लोड को सपोर्ट कर रहा है और जो व्हील है वो एफर्ट को सपोर्ट कर रहा है। बट जो व्हील है वो एफर्ट को नीचे की तरह लगा रहा है और जो एक्सल है, अगर हमें लोड को ऊपर करना है तो हमें इसमें ज़्यादा एफर्ट डालना पड़ेगा। तो एक्सल और जो व्हील है वो दोनों एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में वर्क कर रहे हैं। More to know, an axe. The blade of an axe is a wedge, a machine that multiplies force. बच्चों, जो ब्लेड होता है एक्स का, और ये एक टाइप का वेज है जो कि फोर्स को मल्टीप्लाई करता है। When the axe is swing into a piece of wood, the force of the swing is transferred to the blade.
The blade moves forward towards the wood, force it to the split apart. बच्चों जो जैसे ही हम उसको, अ, फोर्स लगाएंगे तो वो स्प्लिट होती जाएगी अपार्ट, वुड जो होगी वो स्प्लिट होती जाएगी, दूर को होती जाएगी। The wood moves smaller distance than the blade but with more force. The same is done with the iron spike. Advantages of wheel and axle system. A system of wheel and axle magnifies force because the wheel is larger than the axle. The axle turn in a small circle but in a greater force. बच्चों जो व्हील और एक्सल होता है ये फोर्स को मैग्नीफाई करता है, क्योंकि जब व्हील, इसमें क्या होता है, व्हील बड़ा होता है और एक्सल छोटा होता है। एक्सल टर्न करता है स्मॉल सर्कल को, क्योंकि बट इसमें जो है ग्रेटर फोर्स लगती है। A small effort can lift a heavy load if the wheel is much larger than axle. If the wheel is double size of axle, the effort required is half the load. If the wheel is 4 times the size of axle, the effort is 1/4 of the load. बच्चों इसमें ये बता रहे हैं कि हमें स्मॉल फोर्स लगेगी अगर हमारा जो व्हील है वो बड़ा होगा, तो अगर हैवी लोड भी होगा ना तो हमें स्मॉल फोर्स लगेगी। अगर हमारा व्हील डबल है साइज़ का है एक्सेल के कंपैरिजन में तो हमें एफर्ट हाफ लगाना पड़ेगा। और अगर हमारा व्हील 4 टाइम्स लार्जर है किससे, एक्सेल से, तो हमें 1/4 कम फोर्स, अ, लगानी पड़ेगी, कम एफर्ट लगाना पड़ेगा। Enrichment. No machine in the world whether simple or complex can multiply the work. कोई भी मशीन वर्ल्ड की, चाहे वो सिंपल हो या कॉम्प्लेक्स हो, वर्क को मल्टीप्लाई नहीं कर सकती। Otherwise it will violate the laws of conservation of energy. अगर उसने ऐसा किया तो वो law of conservation of energy के खिलाफ है। It is no machine can, it is no machine can do more work than what is done on it. इसके एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं कुछ। Windlass, a screwdriver, a water tap, a door handler, a cross spanner and an egg beater are some of the machine that function at wheel and axle. ये व्हील और एक्सल के पर वर्क करती हैं। फैक्ट जोन, मूविंग स्टेयरकेस, हम लोगों ने देखे होंगे स्टेयर्स जो कि मूव करते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, एक्सलेटर्स।
It is modified form of inclined plane used in departments, stores, shopping malls, airports, transit system to ferry the peoples from one floor to another floor. जो एक्सेलेटर्स होते हैं बच्चों वो हमें क्या करते हैं, ये हमें ज़्यादातर देखने को कहाँ मिलते हैं, स्टोर्स पर, शॉपिंग मॉल्स में, एयरपोर्ट्स पर और रेलवे स्टेशंस पर। और ये हमें एक फ्लोर से दूसरी फ्लोर पर पहुंचाते हैं। Non functioning escalator act as normal staircase. बच्चों जो नॉन फंक्शनिंग होते हैं वो नॉर्मल स्टेयर की तरह यूज़ किए जाते हैं। It is better than the elevator as people can board it while it is in the motion and waiting period is not there. इधर यहाँ पर कोई वेटिंग पीरियड नहीं होता। Pulley. A pulley is simple machine which is used for lifting a load by applying an effort in a suitable and convenient direction. बच्चों जो पुले होता है वो एक सिंपल मशीन है जो कि लिफ्ट करता है लोड को, और इस पर जब हम अप्लाई करते हैं एफर्ट, ओके, और ये एक डायरेक्शन होती है, इसकी एक सूटेबल डायरेक्शन होती है। With a pulley a bucket full of water from a well can easily be raised by applying the force in a convenient downward direction. बच्चों आप लोगों ने देखा होगा कि जो पुले है यूज़ करते हैं हम कहाँ पर, जो वाटर वेल्स होते हैं वहाँ पर हम यूज़ करते हैं इसको, ताकि ईज़िली हम पानी को रेज कर पाएँ अपनी तरफ। और जो हमारी एफर्ट की डायरेक्शन होती है वो किस तरफ होती है, नीचे की तरफ होती है। हम रोप को नीचे की तरह लगाते हैं तब जो हमारी बकेट है वो वाटर, जो वाटर फिल्ड बकेट है वो ऊपर आती है। और पार्ट्स क्या होते हैं पुले के? A pulley consists of circular disc made of metal, plastic or wood which can rotate about an axle passing through its center. Pulley जो होता है बच्चों वो एक सर्कुलर डिस्क से बना हुआ होता है, मेटल, प्लास्टिक या वुड से, और वो रोटेट करता है एक्सिल से, अपने सेंटर से, एक्सिल के द्वारा अपने सेंटर पे रोटेट करता है। It has a groove cut along its rim so that a string can pass through around it. बच्चों इसमें क्या होता है, एक कट होता है, इसकी रिम में एक कट होता है जिससे कि स्ट्रिंग पास हो जाए आराम से। इसमें क्या होता है, एक कट होता है, इसकी ग्रोव रिम में एक कट होता है यहाँ पर, ताकि जो हमारी रोप है वो ईजिली पास हो जाए। The end of axles are supported on a frame known as block. और एक्सिल का जो एंड होता है जिससे कि सपोर्ट, अ, फ्रेम जो रहता है वो सपोर्टेड रहता है, वो उसको हम क्या कहते हैं, ब्लॉक।
अ सिंगल फिक्स्ड पुली। अब सिंगल और फिक्स पुली का कैसे वर्क होता है? A grouped wheel is fixed to a supporter high up. A rope goes round the wheel. The load is fixed to one end of the rope. बच्चों, एक एंड की जो रोप है वो फिक्स है। अब ये कैसे वर्क करेगा? The effort is applied downward at the other end of rope, it pulls the load upward. अब देखिए यहाँ पर जो है एक बॉय ने नीचे एफर्ट लगाया तो लोड क्या हुआ? अपवर्ड। बस यही बता रहे हैं कि जो ये हम जब एफर्ट लगाएंगे, इसको हम अपनी एफर्ट लगाएंगे डाउनवर्ड तो लोड होगा upward. The load and the effort moves equal distance but in opposite direction. जो लोड और एफर्ट होता है वो सेम डिस्टेंस मूव करता है। एग्जाम्पल, हमने इसको 2 मीटर्स रोप को नीचे खींचा तो हमारा लोड भी 2 मीटर्स ऊपर गया। तो ऐसे मान लेते हैं, एग्जाम्पल दिया है मैंने कॉमन सा, बट इनकी डायरेक्शन जो होगी वो अपोजिट होगी। A simple fixed pulley is used for hoisting a flag और construction work for lifting bricks, cements and other elements from the ground floor, uh, to the above floor. बच्चों, जो सिंगल फिक्स्ड पुले होता है वो फ्लैग को होस्ट करने में और कंस्ट्रक्शन के वर्क में, जैसे कि लिफ्टिंग ब्रिक्स, सीमेंट और अदर मटेरियल्स को एक ग्राउंड फ्लोर से ऊपर तक के फ्लोर में ले जाने के लिए वर्क में आता है। In a single fixed pulley, the effort and the load are same if there is no friction between the rope and the wheel. However, if there is friction, more effort will be needed to overcome the friction. बच्चों, अगर पहली बात तो जो होता है सिंगल फिक्स्ड पुले में फ्रिक्शन नहीं होता, इसलिए एफर्ट और लोड आराम से वर्क कर पाते हैं, और अगर होता है तो हमें मोर एफर्ट की ज़रूरत होती है। This system makes work easier, more convenient because the effort is applied downward. ये जो सिस्टम है इसमें हमें कम एफर्ट लगाना पड़ता है और ईजिली काम हो जाता है क्योंकि इसकी जो फोर्स लगती है वो डाउनवर्ड लगती है। A single movable pulley system. In a single movable pulley system the wheel rest on rope. Wheel जो रहता है वो रेस्ट पर रहता है। Load is fixed to the wheel. Load wheel से फिक्स रहता है। One end of rope is fixed. एक जो रोप का एंड होता है वो भी फिक्स होता है। Wheel and the load moves upward when the free end of rope is pulled. जब जो फ्री, अ, रोप होगा अगर वो पुल किया जाए तभी व्हील और लोड मूव करेगा। The force required is less than the load but it is more a greater distance. ये देखिए यहाँ पर जो ये डायग्राम दिया हुआ है फिगर नंबर 4.30। ये देखिए यहाँ पर हम एफर्ट लगा रहे हैं, ये मूवेबल व्हील है, ये लोड है और ये रिजिड सपोर्ट है। और यहाँ से देखिए रोप का जो ये हिस्सा है वो क्या है, कनेक्टेड है, वो क्या है, कनेक्टेड है। Benefits of pulley system. A combination of a fixed and a movable pulley enables a small effort to lift a heavy load. बच्चों जो कॉम्बिनेशन होता है फिक्स्ड और मूवेबल पुले, अगर दोनों ही सिस्टम को एक साथ यूज़ करें तो हैवी लोड स्मॉल एफर्ट लगाने पर ही लिफ्ट हो जाता है। मीन्स एफर्ट कम लगती है और, और उसका वर्क जो है, उसका आउटपुट जो है वो ज़्यादा निकलता है। The effort moves much more than the load when more wheels are used. Effort और कम लगेगी अगर हम ज़्यादा व्हील यूज़ करें। So less effort is used to lift the load. For example in a 4 pulley system the effort moves 4 times the distance of load moves, so that the least effort required to lift the load is about 1 quarter the weight of load. Maintenance and care of machine. Machine are used for convenience. We should take proper care of them to get trouble free service for a longer period. Most of the machines have iron parts in them. Iron gets rusted. बच्चों मशीन्स की भी टेक केयर करना बहुत ज़रूरी है, मशीन्स की भी केयर करना ज़रूरी है। मशीन्स हमें ईज़िली वर्क करने में हमें सुविधा देती हैं और हमें उनकी प्रॉपर केयर करना चाहिए ताकि बहुत लंबे टाइम तक वो बिना सर्विस के रह सके। Most of the machines have iron parts. आपको पता है कि सभी मशीन्स में ज़्यादातर आयरन पार्ट्स होते हैं, तो हमें ये याद रखना चाहिए कि आयरन जो है वो रस्ट ना हो जाए, उसमें जंग ना लग जाए। Pro-, to protect the outer parts of machines from rusting they should be painted. अगर आउटर पार्ट है आयरन का तो उसको जो मशीन का होता है उसमें रस्टिंग ना हो, इसलिए हमें उसे पेंट कर, करना चाहिए। Moving parts of machine suffer a lot of wear and tear. They also start making harsh sound. Such parts should be lubricate regularly. कुछ पार्ट्स होते हैं बच्चों वो बहुत ही हार्ड होते हैं, एक साथ मूव करते हैं तो उनका बहुत ही हार्ड साउंड भी निकलता है। उन पार्ट्स को ल्यूब्रिकेट करते रहना चाहिए।
Machines use to be machines needs to be protected from dirt and dust to reduce wear and tear. बच्चों मशीन्स को प्रोटेक्ट करने के लिए उन्हें डर्ट से और डस्ट से दूर रखना चाहिए। When a machine is not in use it is should be covered. अगर कोई भी मशीन वर्क में नहीं है तो उसको कवर करके रखना चाहिए ताकि वो डस्ट फ्री रहे। By proper care and maintenance we can increase the life of machine. अगर हम उनकी प्रॉपर केयर करते हैं और उनकी मेंटेनेंस करते हैं तो उनकी जो लाइफ है वो इंक्रीज़ हो जाती है। हमारा फैक्ट जोन बच्चों है ये है, in a fix pulley there is no gain in work because the effort and load are equal and thus it is mechanical advantage is 1. बच्चों जो फिक्स पुले होता है उसमें कोई भी वर्क गेन नहीं होता है, इसलिए जो एफर्ट और लोड होता है वो दोनों इक्वल होते हैं, इसलिए कोई वर्क, अ, डन नहीं होता है। इसका जो मैकेनिकल एडवांटेज होता है वो 1 होता है। इन अ मूविंग पुले, अब हम अभी हमने किसकी बात की, फिक्स पुले की। अब हम बात करेंगे moving pulley. The effort is less than load, जो एफर्ट होता है वो छोटा होता है लोड से। Thus the mechanical advantage is always greater than 1, इसलिए इसका जो मैकेनिकल एडवांटेज होता है वो हमेशा ग्रेटर देन 1 होता है। A pulley magnifies force when more than one wheel is used. One wheel is attached to the load and other to the support as a beam. एक लोड जो होता है वो उसे, अ, सपोर्ट देता है, अटैचमेंट देता है, और दूसरा जो है वो बीम की तरह वर्क करता है। सो बच्चों आज के लेक्चर में हमारा पूरा चैप्टर एंड होता है। Today our chapter ends here. So stay happy, stay motivated and God bless you all. Have a nice day. Thank you.